हेलो नमस्ते आप देख रहे हैं कैसे सीखूं मैं हूँ आपका दोस्त लप सिंग आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों आज का कहानी जो है बहुत ही सुन्दर ये कहानी है तो इस कहानी को शुरू से लेके लाक्स तक सुनिएगा और समझेगा कि आप क्योंत बहुत दोस्तों को क查नी को द्यान पड्रवक सुनिएगा पसंद आया तो लाइक किए जैक अपने ही डूस के साथ बीडियोज को और हमारे चैनल पर हैं या मीरी कहानी पहली बार या कोई वीडियो पहली बार देख रहे है की चैनल को भीना के भीन समस्क्राफूने क जाहिएगा इसी तरह के वीडियो चाहिए आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं चल चलिए दोस्तों वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो आज काहानी जो दोस्तों एक गौं में बहुत सारे किसान रहते थे जो अपने खेतों में ब्यत्त रहते थे अपने कामकार्ज में ब्यत्त रहते तो अचानक एक दिन क्या होता है कि बाहर से एक सेड़ी आते हैं उस कौं में उस गौं में सेड़ी आते हैं तो सभी किसानों को एक अठा करते हैं कि देखिए आप लोग के लिए एक इस्कीम लाए हुआ है ठीक है इस्कीम को जो फॉलो करेगा तो अब लोग को पैसे मिलेंगे और अपना अराम से रोजी रोटी आप चला सकते हैं तो वह कहानी जो यह सेट को स्यारो तरब से जो आदमी है वह घहर लिया और बोनने लगा बताईए क्या इस्कीम है हमारे लिए सभी किसान पुछने लगे कि बोलिए आप कुन सा इस्कीम क बात कर रहे हैं जिसमें हमें पैसा होगा तो जो शेट था शेट पहुती चतूर था तो उसने बोला कि देखिए आपके गौ में जितना बिल्ली है ठीक है सभी बिल्ली को पगड़के मुझे देना है तो जो भी व्यक्ति जो भी किसान मुझे एक बिल्ली पगड़की देग खिल को थी को ब्ली चेकित हो फिली है कि यह क्या करेगा जो एक लिए 60 रुपिया देगा तो आपस में मतलब बाकर किये कि ठीक उस एक बिल्ली का 100 रुपिया के दर से सभी किसानों को पैसा देते हैं यह कर दो तीन दिन चलता रहा दो तीन दिन के बाद क्या हुआ गाउं का सारा बिल्ली खतम हो गया उसके बाद सेट ने बोला कि आजकल बिल्ली काम आ रही ऐसो आप लोग महिनत नहीं करते हैं जल्दी दीजे बिल्ली हमें जतना जल्दी दीजेगा और हम जो है आप लोग के लिए उतना फिर दूसरा स्कीम लाएंगे तो सभी किसान ने सुझा कि मेरे गाउं के सारे बिल्ली तो खतरम हो गया कोई बात नहीं पड़ोस में के गाउं में जो है वहां जाके मैं बिल्ली पकड़ बिल्ली सारे खतम हो गए तो अब कोई बिल्ली नहीं मिल रहा तो यह दो सब जो है किसान अपने फिर से कामूं करने लगा उसके बाद एक दिन शेट फिर से आया शेट ने बोला कि अपकी ज़्यदी जो बिल्ली मुझे पकड़ के देगा मैं एक बिल्ली का दो सूरुपय दूंगा तो फिर वही करते रहा कुछ दिन तक परिकरिया चलते रहा फिर दो सो एक बिल्ली पे दो सूरुपया देना चाल तक चुप रहे और उसके बाद फिर वो क्या किये वो फिर दूसरे आए और बोलते हैं कि एक बिल्ली के में जो है 500 रॲपय दोंगा ठीक है ज़िया कोई बंता एक बिल्ली को पकढ़ के देता है या 1000 रुपयाया लोग को देने के लिए तैयार हो तो ब्लब명 तो यह बंदा जो है फिर से सभी किसान ने अपने अपने काम को छोड़ा और फिर से बिल्ली के तलास में लग गए कुछ दिन बाद ऐसा हुआ कि वह बंदा आया और बोला कि अब की बार जो मुझे बिल्ली पकड़के देगा मैं उसे एक बिल्ली का 1,000 के बिल्ली भी तुक है तो गना के बिल्ली भी खतम हो गया थे फिर भी दूसरे में तिसटे में जा जाकर जाकर कि सानों ने एक दो बिल्ली दिन भेदो्य लेता था तो यहाजार रुपए 2000 रुपए हो जाता था उसके बाद अचानक क्या हुआ कि एक दिन और सेट के साथ में एक और लड़का को लेकर आया ठीक है तो वह लड़का बोला कि देखिए अब तो सारे गाउं की बिल्ली खतम हो गई है यदि आप मेरे बिल्ली मेरे पास बहुत सारे बिल्ली पड़ी हुई है ठीक है मैं आपको 500 के हिसाब से एक बिल्ली दूँगा और आप इसको एक हजार में बेश सकते हैं मिरे पास बहुत सारा बिल्ली है तो इतना बिल्ली का मैं क्या करूंगा तो आप लोग लेके बेश सकते हैं सेट को ठीक है तो वह क्या किसा ने अपने मीटिंग मेठाया कि नहीं यह देखी यह बंदा सही बोल रहा कि हम इसनके बिल्ली को 500 रुपए में लेके और वो सेट के पास 1000 रुपए में बेच देंगे जिससे कि हमें दुगोना का मुनाफ़ा हो जाएगा तो सभी किसा नहीं सोचा एक दो बार तो इसमें तो एक आजा रुपए देंगे ही देंगे तो उसने क्या किया वह दूसरे वाले सेट से सारे बिल्ली किसानों ने खरीज लिया 500 रुपए में ठीक है और शेट वहां से फरार हो गया और जितना देखिए वही बिल्ली जो में यह 100 रुपए 200 रुपए में खरता और वही सार लिश्तरी के आसा से आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो उमीद है प्यारी सी छोटी सी कहानी आपको पसंद आए होगी तो मिलते हैं दोस्त एक और नए इंटरेस्टिंग कहानी के साथ आपको यह दिकाहनी पसंद आई तो लाइक करें यह कुई तरह का प्रोब्लम है तो आप ह हमें कमेंट करके जरूर बता है तो मिलते हैं दोस्ते एक नए इंट्रेस्टिंग वीडियो